गुवर्धन में परक्रमा मर्ग के अवैद अतिक्रमनों को लिकर NGT का रुख सक्त है NGT परक्रमा मर्ग से गिर्राज परवत को साफ दिखना चाहता है इस समझ में NGT द्वारा उत्तरप्रदेश सरकार को कई बार आदिशित किया गया है लेकिन संतोष जनक कारवाई नहोने के करण NGT ने 21 फरवरी को होई सुनवाई के दोरान सरकार पर 50,000 रुपे का जुरुमाना भी लगाया है अदिवक्ता MC मेहता द्वारा दायर की गई आचका की सुनवाई करते हुए NGT ने फ्रमुग सचेव उत्तरप्रदेश को जल्द से जल्द नियाएले के आदेश का पालन करने को कहा NGT ने कहा कि हमारे आदेशों को सरकार, गंभीर तासले और जल्द कारवाई का जवाव दाखिल करे इसके चलते बुदवार को गोवर्धन राधा कोंड परक्रमा मार्ग से अवैध अथिकरमन JCB के माध्यम से ध्वस्त किये गए और लोगों को अथिकरमन न करने की चेताव नी दी गई इस बारे में जानकारी देते हुए नायब तहसिलदार अजयकुमार यादव ने बताया कि NGT के आदेश अनुसार कारवाई की जा रही है मालनी रास्ती अडिप ने अधिकरन के आदेश के अन्पालन ने ये परिक्मा मार्ग पर जो भी अवैध अट्रमा परे चिनित किया गया था जो बन वभाग के जमीन पर है ये रिंजर साब और उनकी टीम है सौसर और पुलिस के सायों से ये पुरा बैजर किमा अपराएगा